नमस्कार दोस्तों आशा करता हूं कि आप भी अपने गार्डिनिंग को अच्छे से एंजोई कर रहे होंगे तो चलिए आज हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही खुब्सूरत प्लांट के बारे में जिसको लोग Monstera या Broken Heart या Swiss cheese के नाम से हम लोग इसको जानते हैं तो आज हम बात करेंगे इस प्लांट के नेचर के बारे में इसकी के बारे में इसको कौन-कौन से फर्टिलाइजर दिये जाते हैं सबसे पहले हम लोग बात करेंगे मॉंस्टेरा प्लांट के नेचर के बारे में देखे ये एक ट्रॉपिकल रेन फोरेस्ट में पाए जाने वाला प्लांट होता है तो हम लोग इस बात से अंदाज लगाएंगे कि इस प्लांट को किस तरीके का इसका nature होता है, इसको क्या के चीजे पसंद होती है देखि ट्रॉपिकल का जो मतलब होता है, वो यह होता है कि इसको warm condition इसको बहुत जादा अच्छे लगती है जो इसको growth करने में बहुत ही सायक होती है Rainforest का मतलब जहाँ पर rain regular होती रहती है जहाँ पर low sunlight होती है, rain forest की वज़े से वहाँ पर humidity बनी रहती है soil हमेशा moisture रहता है, जिसकी वज़े से organic component है वो अच्छे से develop हो पाते हैं, जो इस plant की growth में बहुत ही सायक सिद होते हैं जिसके कारण ये plant वहाँ पर बहुत अच्छे से growth कर पाता है अब हम बात करेंगे इसके care बारे में, देखिए ये tropical rainforest में पाया जाता है तो इसके कारण इसको बहुत ही medium light मिल पाती है तो हम लोग इसको अपने indoor में भी use कर सकते हैं ताकि इसकी growth अच्छे से हो पाए, इसको हम लोग direct या indirect sunlight दे सकते हैं इसको हम लोग evening की जो sunlight होती है, हम लोग इसको वो provide करते हैं इसको humidity पसंद है, क्योंकि tropical rainforest में हमेशा humidity बनी रहती है तो लगबग 30 degree से 35 degree के आसपास का temperature इस plant के लिए बड़ा ही ideal temperature होता है जिसमें इसकी growth बहुत अच्छी होती है इसको soil हमेशा moisture पसंद होती है, तो जिसके कारण वहां के soil हमेशा moisture रहती है इसमें नमी हमेशा परकरार रहती है, इस plant को भी soil हमेशा moisture ही पसंद होनी चाहिए और वाटरिंग नहीं में नमी उसमें युक्त होनी चाहिए पर और वाटरिंग नहीं होनी चाहिए rain forest में हमेशा इसमें rain होती रहती है जिसके कारण जो इसकी जो leaves है वह हमेशा साफ होती रहती है तो हम लोग इसको जब हम घर में लगाते हैं तो इसकी regular cleaning करना एक must condition हो जाती है जिसमें इसकी growth अच्छे से नहीं हो पाती है अगर इसमें dust चड़ी रहती है तो लोग बात करेंगे इसकी propagation के बारे में देखिए इसकी propagation हम इसकी cutting लेकर हम लोग उसको चाहे तो water में इसको propagate कर सकते हैं या फिर हम लोग इसको direct soil में भी लगा सकते हैं दोनों ही तरीकों से इसकी जो propagation है वो easily हो जाती है water propagation में लगब 15-20 दिन में इसमें नई shooting इसमें आ जाती है अच्छे से root develop हो जाती है तब हम लोग उसके बाद में इस plant को निकाल कर किसी भी potting mix के अंदर इसको हम लोग इसको shift कर देते हैं ताकि इसकी growth अच्छे से हो पाए जिस तरीके से हमें भी खाने के जरूरत होती है इस तरीके से इन plants को भी अच्छे से nutrient की requirement होती है देखे rain forest में हमारे जो यह plant हमें से tree के ऊपर चड़ जाते हैं तो जो tree की बार्क होती है उससे यह लोग अपने food को वहां से लेते रहते हैं इसमें जो इसकी aerial root होती है aerial roots से यह लोग अपने plant में अपने food की पूर्थी करते रहते हैं और घर पे generally हम लोग इसमें मौसिस्टिक यूज़ करते हैं ताकि इसके food की supply रेगुलर बनी रहे और हम लोग इसमें liquid fertilizer जैसे banana peel fertilizer है या mustard cake को हम लोग dilute करके हम लोग इसमें दे सकते हैं या kitchen compost को हम लोग जो उसका waste निकलता है वो liquid को dilute करके हम लोग इसमें दे सकते हैं ताकि इसके food की पूर्ती हमेश का बनी रहे और हमारा plant अच्छे से growth करता रहे अब लोग बात करने वाले हैं इसमें problems की तो इसमें problem से दो ही कारणों से हो सकती हैं या तो इसमें over watering हो जाएगी या इसमें underwater watering हो जाएगी देखें इसमें underwater watering में इसकी जो leaves है वो yellow हो जाती है यलो या brown हो जाती है जिसके प्लांट के गलने के चांसे ज्यादा बढ़ जाते हैं तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको कुछ जानकारी मिली होगी अपने monster broken heart के स्वीच सीज़ प्लांट के बारे में देखें अगली वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे कि मैं अपने प्लांट को बूशी बनाने के ल इसको में देता हूं ताकि मेरा प्लांट आप देख पा रहे हैं किस तरीके से कितना healthy growth इसकी आ रही है तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे कि मैं अपने प्लांट को मल्टिप्लाई करने के लिए कौन से टेकनिक को यूज़ करता हूं आशा करता हूं कि अपने वीडियो में किसी अन्य जानकारी के साथ में नमस्कार